कि अभी चैनल में तो आप सब्सक्राइब करने वाले अपना वेश्ण आज का मैच रहेगा किस किस के बीच में एक तरफ है जिंबावे एक तरफ है एरलंट पहला मैच बारिक शोट हो गया थे इनका भी ना बैप दूसरे मैच की बारी है आज खिल्फ है कौन जीच सकता है क् को कौन से प्लेयर लेने कौन से नहीं सारी चीज़े करने वाला डिसकस तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ-साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरू करना चैनल को सब्सक्राइब अगर आप नहीं क्या हो तो फटावट से वह भी कर लो एंड बाकी बैल नोटिफि सारी चीज़े आपके लिए वहाँ पर आती है तो मिस बिल्कुल नहीं गाना बागी चलते हैं अपने मैंच के उपर सब्सक्राइब हरारे स्पोर्ट्स क्लब में खेला जाएगा 1245 मैच के डेडलाइन एंड वहीं पर देखो बात करें अपना नेक्श निकलकर 181 मैंच ग्र सबसे रीसेंट मैं जहां खिला गया था श्रलंका ने 233 बनाए ते नीडरलेंड 105 ही बना पाई थी और इसी तरीके की पिछ हमें जो है पहले मैच में भी देखने को मिली जहां पर बैटिंग उतनी जादा अच्छी नहीं है जहां पर आपको 300 का स्कोर देखने को मिल जाए जहां पर आपको 280-270 बहुत असानी सा बनता हो दिके यह उस तरीकी की पिछ नहीं है इवन यहां पर आपने देखा एवरेस स्कोर भी कमी है कभी गबार होता है जब ऐसा स्कोर बन जाता है वरना तो 243 देखो अलाउट होगे थे श्रलंका ने चेस कर दिया 221 यहां भाई 9 विकेट खोकर बने थे 222 आराम से यहां से 40 और में तीन विकेट खोकर वेस्ट इंडीज ने बना है तो यहां पर वैटिंग उतनी जादा आसान नहीं है अब बात आती है विकेट को निकालता है देखो पिछले दो मैचेस रहें उसमें तो 9 विकेट से स्पिनर्स के उससे पहले की बात करूँ तो यहां एक विकेट था सम्गा और यहां चार विकेट था तो मान कर चल सक्ति हो सिंडाइस को विकेट मिल जाते हैं जादा कोई दिक्कत रहती नहीं है तो आज. कि चलो आते जारा Zimbabwe की playing alone के उपर तो ही यह क्या playing alone यहां सा रहती है गुंबी है और कुछ नहीने नाम भी देखने को मिलेंगे ठीक है तो ध्यान रखना और शायद आपको पुराने नाम ना देखने को मिलें जमभावी की टीम में जो लोड गुंबी है कमूनू आता है कि गंबी ने जो पिछले दो ओड़ियाई खेले पिछले वाले मैच को हटा कर बतारो उससे पहले जो दो ऑड़ियाई मैचस खेले उसमें जो गंबी का स्कोर खेला था जीडा ॉर जीरो और जीडारी में तो वाई जादा कुछ कास करके नहीं आ रहा है बठा औरермृ जम रिसेंट फॉर्म देखते हैं तो काफी ठीक है प्लेयर भी ठीक है पहले बैच में कमुनुकामवे हो या फिर गंभी हो दोनों ये प्लेयर ऐसे थे जो थोड़ा समल कर खेल रहे थे ताइम ले रहे थे अब वह एक एर पिछ ते को उतनी जादा बैटिंग के लिए अची ह है थे इनोसेंट काया ने पांची बनाएं सर्व जादा कुछ खास एक कर नहीं पाया है उम्मीद है मिरको जादा रहेंगी नहीं हालाग कि रिसेंट फॉर्म फिर भी ठीक है मैट इस्टिल यार मिरको लगते है इंसेंट काया जल्दी जा सकता है जिसके लिए सिकंदर रज उसके बाद में बारी आते है रान बोल के बाई जीरो थे उसका आद में क्लाइम बडेंडे ये भी एक ऐसा खिलाड़े जिसको विकिट कीपर में प्रेफर कर सकते हो देखो दूसरा आपके पास में ओप्शन है लोर्गेंट टेकर को पिक करने का जिसका बैटिंग ओडर है क्लाइम बडेंडे रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है बड जो मैंने देखा पिछले तीन-चार मैच में बडेंडे को प्लेयर ठीक है यार वैसे तुमा बुरा ही करता था था है उसके बाद में ब्रेंडन माउट है इनके तरह से 28 रहना है थे बाग एक प्रोपर बोलर है वैसे तो रिसेंट फॉर्म देखे तो भाई एक एक दो दो विकेट्स इन्होंने निकाल रखें लेक ब्रेक बोलिंग करता है बाकि उसका दमें ल्यूग जोंगवे है राइट राइट हम पेस है और जोंगवे का तो कुछ ऐसा है कि कभी बोलिंग करा है और कभी ना करें वहाला काम रहता है जोंगवे का पतानी इसको टीम बैटर समझती है कि बोलर समझती है उल्ड राउंडर समझती है काम तो यह तीनों यह अच्छे नहीं करते उसके बाद में नगरावा जो मश्पिक बनता है इक तरीके से रिसेंट फॉर्म बहुत ही जादा बोलिंग कौन कराएगा चिवंगा मुजर्मानी नागरावा जोंगवे महुता और उसके बाद में सिकंदर रजा और उसके बाद में यहां से आपको रियान बोल्ड बोलिंग के कुल मिलाकर साथ और जिम्भावे से शोक मत होना है साथ और बोलिंग करा देते हैं ठीक है य ठीक है उसके बाद में अगर हम बात करें नेक्ष निकल कर भई और नई बोल के साथ मैं आपको यहां से एक तरफ से तो नगरावा तो दिखेगा दूसरी तरफ से मुजर्बानी अच्छे वंगा में से टीम किसी एक से डिलवा सकती है बात करें जिम्भावे के बैंच प्ल आई खलेंटन वाली पारी जो शायद ओड़ियाई ने अतनी अतनी काम नहीं आती है उसके बाद में वैलिंटन मसागज्ज्ज्ज्ज्ज लो अर तरफ से लएक्टाम वरत दो यह बागी दो तिन पारिया ऐसी भी है जिसमें फ्लोप भी होता हुआ दिखाए तो यह रहते हैं जिम्भावे के तरफ से जो पूरी प्लेइंग 11 है और उनके रिसेंट प्लियर्स है वहीं पर अगर हम नेक्ष बात करें आयरलेंड की तरफ से प्लेइंग लेवन की तो आपक स्पेशली बलबरनी से काफे जादा उम्मीदे रहती है जब भी बात ओडियाई की आती है तो बागी कर्टेश केमफर है बैटिंग बोलिंग दोनों कराएगा तो व्वसली पिक करने आज के लिए काफे जादा बहतर पिक रहने वाला है तीन नंबर पर भी आएगा यह सब सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सबसे सब्सक्राइब करें तो मैं देंडें बागी तो तीसरा कोई उप्शन बनता नहीं है उसका वाद में जोड्स डोक्रल है आज कल बोलिंग भी करा रहा है तो हां उप्शन है आपके पास में पिक करने का बागी राइट हैं बैट स्लो लाफ्ट हम और तो डोक्रल ऐसा है जो ओल्मॉस्ट जादतर मैचस में मतलब बोल सकते हो 90% मैचस में आपको पॉइंट्स देकर ही जाता है और वो बैटिंग का वापसी हो रही है उसके बाद में मार का डायर है मार का डायर आपको बैटिंग बोलिंग यार दोनों बढ़िया करता है तो मिस्करने लाइक खिलाड़ी बिल्कुल नहीं है ग्राम हूं एक रिस्की बनेगा बठाब पिक कर सकते हो अगर जील में जा रहे हो तो मैं बोलुन के साथ मांब टीम मना सकते हो चार हो बोलर को लेंगे एवन पांचों को लेके मैख governments पिछले애 इसन्य मैच की हो य позвол package यंग के आते ही जाते ही और बाकिशन उतना ज्हाता है उतना जए इंपक्ट अभी जो शो लिटेल को देखने को मिल ले रहा है पर हाँ में बोलर है टीम का एक तरीकी से अडायर के बाद में तो लेना तो बिलकुल यहां से इंपांट बनता है तो यह है एरलाइन के तरफ से जो पूरी प्लेइंग लेंट रहती है जिसमें अगर मैं बोलर की बात करो तो बोलिंग उप्शन इनके पास में भी काफी जाद है जैसे पांच तो भाई यही हो गए है चटा बोलर अगर मैं बात करो करतिस केमफर है साथ वा यहां से डोक्रेल है और फिर भी अगर जारत पड़ी तो इट एक्टर से बोलिंग करा देते है बट अभी उसके चांस कम रहने वाले तो डोक्रेल केमफर और यह पांच तो किल मिलागर साथ बोलिंग उप्शन यहां से टीम के पास में रहेंगे उसके बात में काई मेरी मेकार्थी है हुम की जगे पर मेकार्थी को खिला सकते हैं पर पहला मैच दे को वश आउट हुआ और आरलेंड के जो बॉलिंग रही थी वो काफे ज्यादा ठीक रही थी ऐसा कुछ नहीं कि वह एक और में किसी को 20-25 पड़ गए तो चेंज करने को उम्मीद कमी है जिम्भावे की टीम में जिसमें उन्होंने 52 जीते हैं और 101 मैच वह यहां पर हारे हुए तो कुछ जादा खास परफॉर्णस तो जिम्भावे का रहा नहीं है उनका होम ग्राउंड होने के बाद में भी बागी अगर बात करें वेन्यू लीडर्स की बैटिंग शेक्शन से सिकंदर रजा है जिन्होंने 49 मैचस में 1780 रंस बनाए हैं 43 के साथ में इस ग्राउंड की में बात कर रहा हूं ध्यान रखना उसके बाद में रियानपुरल है 21 मैच है 509 रंड 28 के साथ में बोल श्रलिंग 13 मैच में 427 रंस है और उसके बाद में आते हैं इनोसें काया 15 मैच में 414 रंस के साथ में 29 का इंका बाकि एंड्रो बलबर नी 9 मैच में 296 है आवरेज आपको देखने मुल जाता है बाकि सच्छे अच्छा है 30 प्लस का इवरेज है उसके बाद में जॉयलोड गंबी है 7 मैच में 184 39 का इवरेज गंबी का भी रहते हैं और क्लाइम में डेंड 38 मैच में 36 मतलब इतने भी नहीं है कि मैच से दोर विकेट बराबर हो सके नगरावन 19 मैच में 26 निकाले है व्यसलिए अच्छी बोलेंग है ब्लैसिंग उजरबानी के नाम भी 15 मैचेस में 18 विकेट्स रहें लूग जोंग वे 16 मैच में 17 विकेट्स मैक ब्राइन ने 11 मैचेस में 12 विकेट्स यहां से निकाले हुए कुछ एक दो नाम जो आपको देखने को मलते है भाई जिम्भावे बोलर्स के बीच में आरलेंड के जोर्ज डोकरेल ने 10 मैच में 9 विकेट्स है और रियानबुर्द 16 मैच में 7 विकेट्स देखो एक तो रियानबुर्द और एक यहां से डोकरेल यह दो बोलर्स ऐसे हैं जिनका आपको काफी जादा हाई देखने को मलते हैं 55 और यहां से 57 का जो जादा अच्छी बात नहीं है बट बाकी सब बोलर्स का काफी जादा ठीक है रिकोर्ड यहां से उसके बात में हेट्वर्ड की बात करें तो 20 मैच जिसमें 8 जीते जिम्बावे ने 8 जीते आर्लेंड की टीम ने और तीन मैच नो रिजल्ट रहें जिसमें एक मैच हमें जो वो टाई देखने को मलाए भी तक तो अभी तक बराबर है जो भी टीम जीतेगी वो आगे ही सिकंदर रजा ने तेहरा इनिंग में चारसो बीस रहन बनाये हैं 42 का ही यहीं तो होता है यहां से नोट आउट रहने का फायदा जबकि इनिंग रजा की जाता है रन रजा के कम है बटा एवरेज रजा का बराबर है बाकि हैरिटेक्टर है पांच मैच मैच में 294 रंस है प हाई अपने आप में बहुत बड़ी बात है उसके बाद में रैंबोल साथ मैच में 208 और लोरगन टेकर साथ में 156 रंस के साथ में हैं और आज के लिए ध्यार न रखना पांच चटी नंबर पर रहेगा बैटिंग के लिए तो यह रहती है हमीं के लिए हैड़ लीडर्स की बात जहां से बैटिंग section से बॉलिंग की बात करे तो मैंक ब्रहीन हैं यहां से हीच्ट देखने को नहीं मिल रहा है सिकंदर अगेंस के को дорaker उसके बाद वे मिलैसिंग मुजबवानी के नाम 4 मैच में 6 विकेट्स है और ग्रहम हूम के नाम भी आपको 4 मैच में 6 विकेट्स है वो देखने को मिल जाते हैं तो यह रहते हैं हमारे लिए हिट्वर लीडर जो बैटिंग और बोलिंग सेक्शन साथ हैं वहीं पर अगर हम बात करें प्लेयर बैटल की पोल स्टर्लिंग जो है वो अगेंश्ट नागरावा दो बार आउट हो चुके हैं वापस से वैसे चुनोती रही कि नागरावा के पास में शुरुआती और में श्टर्लिंग या बलवर्नी को आउट करने की जिसमें आइधिंग वो काम्याब हो सकते हैं श्टर्लिंग को आउट करने में उसके बाद में सिकंदर रजा है जो कि मार्क अडायर के अगेंश्ट में दो बार यहां से जो हो आउट हो चुके तो यह रहते हैं हमारे आज के लिए जो प्लेयर बैटल है अब आ जाते सीधा अपने टीम के ओपर कि जो आज के लिए वहानी टीम है वो क्या बन के आ सकती है तो टीम की अगर माँ बात करूं तो भाई टेकर को मैंने यहां से पिक क्या हुआ है उसके बाद में कमुनु कम्वे है उसके बाद मैं हैरी टेक्टर है मेरे पास में जो डोकरल सिकंदर रजा रियान बोल कर्टिस कैप्टन यही है देखो अभी के लिए चाहे खराब है पर्फॉर्म्स के उतना ज्यादा बहतर नहीं है बट स्टिल डीसेंट तो था उतना भी कुछ ऐसा नहीं अगर रखना ही नहीं चाहिए सिकंदर जागो सबसेफ कैप्टन यहीं बनता रन और विकेट लेने के मामले मे वाइस कैप्टन के लिए टेक्टर है आपके पास में एक उप्षिन अगर एरलेंड यहाँ से पहले बॉल्लिंक करती है तो उस केस में आप थोड़ा सा अगर रिस्क लेना चाहो थोड़ा अलग जाना चाहो तो वाइस के लिए यंग को या फिर अडायर को भी यहांसे ट्र सब्सक्राइब करने के लिए मौधी जी मैं जाता हूँ मौधी जी अब तुम्हें बताएंगे कि भाई चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेस्ट आपको मिले इसके लिए बैल आइकन जरूर दबाईएगा